हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Poco C51 phone में call not send problem देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर ऊपर से स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक एरोप्लेन मोड होगा गाइस, ये वाला आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ये एरोप्लेन मोड ऑन रहेगा तब भी जो है आप लोगों को call not send problem देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से सबसे पहले जो आप लोगों को ये चेक कर लेना है कि अगर आपका एरोप्लेन मोड है तो इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद जो आप लोगों का call not send problem था वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर और एक ऑप्शन है गाइस डी एन डी का, तो इसको आप, आप, आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में जो है ये डी एन डी मोड का ऑप्शन ऑन रहेगा तब भी जो है आप लोगों को call not send problem देखने को मिल सकता है। तो आप लोग इसको चेक कर लीजिए, अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इसको ऑफ़ कर दीजिए। ऑफ़ करने के बाद आपका जो call not send problem है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है SIM cards and mobile networks का, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद ऊपर के साइड में देख सकते हैं दो सिम कार्ड का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में जो है दो सिम कार्ड लगे हुए हैं तो जिस भी सिम में जो है आप लोगों को call not send problem देखने को मिल रहा है आप लोगों को उस सिम पे क्लिक कर देना है। फिलहाल मेरे फ़ोन में एक ही सिम है तो मैं यहाँ पर एक ही सिम में क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूज़ वोल्टी का। अगर आपके फ़ोन में जो है ये यूज़ वोल्टी का ऑप्शन ऑफ रहेगा इस तरीके से तो भी जो है आप लोगों को call not send problem देखने को मिल जाएगा। तो इस यूज़ वोल्टी को आपको हमेशा ऑन करके रखना है। हमेशा ऑन करने से क्या होगा गाइस, यहाँ पर जो आपका वॉइस कॉल का क्वालिटी है वो बहुत ही इम्प्रूव हो जाएगा ये ऑप्शन ऑन रहने से। तो इसको आप लोगों को हमेशा ऑन करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का, तो आप लोगों को इस ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस आप लोग नीचे देख सकते हैं एक रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर हम रीसेट पे क्लिक कर देंगे। रीसेट पे क्लिक करते ही यहाँ पर आप लोगों को जो ए पी एन सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा और वो रीसेट होने से आपका जो call not send problem है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है। फिर से सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स का, तो इस ऐप्स पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन होगा, सेकंड वाला ऑप्शन, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से एक ऑप्शन ढूंढना है गाइस फ़ोन का। आप लोग यहाँ पर से सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं और स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हैं। मैं स्क्रॉल करके आप लोगों को दिखा देता हूँ फ़ोन का ऑप्शन।
तो यहाँ पर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर लूँगा और ये देख सकते हैं मेरा दो दो फ़ोन का ऑप्शन, आपके फ़ोन में भी दो हो गए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे, क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पर फ़ोन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे, क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। ये करने से क्या होगा गाइस, अगर आपके जो फ़ोन का जो ऑप्शन होता है जिससे आप लोग कॉल करते हो उसके सेटिंग्स में अगर कुछ गड़बड़ हो रहा है तब जो है यहाँ पर सेटिंग जो है यहाँ पर डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, मतलब नॉर्मल सेटिंग हो जाएगा सभी, और आपका जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि गाइस यहाँ पर सेटिंग्स में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, यहाँ पर से भी अगर कुछ आप लोगों को, आप लोगों ने कुछ सेट करके रखा है, उल्टा पुल्टा करके रखा है सेटिंग को, वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा और आपका जो कॉल नॉट सेंड प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके एक ऑप्शन होगा reset wifi mobile networks and Bluetooth, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर नीचे रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। आपका फ़ोन का पासवर्ड यहाँ पर डाल दीजिए, डालने के बाद ओके पे क्लिक कर दीजिए। ये करने से आपका जो नेटवर्क सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा और आपका जो कॉल नॉट सेंड प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, और कुछ छोटी मोटी यहाँ पर आप लोग टिप्स कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर सकते हैं। उसके बाद अपने सिम को निकाल के फिर से लगा सकते हैं, या सिम अगर एक नंबर पे लगा हुआ है तो सिम टू पे लगा सकते हैं, टू पे लगा है तो वन पे लगा सकते हैं। तो ये सब करने से भी आपका जो ये कॉल नॉट सेंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco C51 phone में कॉल नॉट सेंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।